प्रुबो की करपा आप पर वनी रहे इसके लिए कमेंट बाइब करेंगे पर वक्स में जैसे राम जरूर लिए ना छोटा सा काम है लिकर दीजिए जैथा कि आप सभी लोग जानते हैं सपन बिग्यान एक आईसी पुस्तक है जिसमें हर सपने का कहीं न कहीं अर्था भर्ष्य बताया गया है सपन बिग्यान के अनुसार सपने हमारे भविश्य का में अच्छे या बुरी घटना होने से पहले ही कुछ ना कुछ अंदाजावस से लगा पाएंगे अब बात कर लेते हैं सपने में इमली देखना अगर आप सपने में कच्छी इमली देखते हैं तो यह सपना आपको बताता है कि अभी के टाइम पर जो भी आप टार्गेट होने के बजाए आप से दूर चला जा सकता है यह पुरुज भी हो सकता है इस्त्री भी हो सकती है कोई टार्गेट भी हो सकते हैं नोकरी इत्याद भी हो सकती है अगर आपने अपको जो है डिसिप्लीन नहीं रखा तो आने वाले समय में आपके जीवन में दिखते हैं स्टा अगर आप सपने में इमली अपने आपको खाते हुए देखते हैं यह तो सपना आपको संकेत देता है कि आपके जीवन में कुछ उठा पटक हो सकती है अभी के टाइम पर आगर आपके मित्रों के साथ आपकी अच्छी खासी है तो आने वाले समय में कुछ समय के लिए आप और आपके प्रियेज मित्र जो भी हो उनमें थोड़ी वोड़ी खटास आपको देखने को मिल सकते है क्योंकि इमली खटी होती है और जब भी आप सपने में उसको खाते हुए अपने आपको देखते हैं तो ये घंटी होती है कि आपके जीवन में कुछ खटा अवस्य होने वाला है भाई ये बात कहलेते हैं अगर आप सपने में इमली जो है किसी दोसरे को देते हैं तो ये भी सपना आपको खटास बढ़ने वाला माना जाता है इसका मतलब होता है कि आपके जीवन में विवादों की इंट्री हो चुकी है और जिसकी वज़े से आपके आए दिन कहीं न कहीं जगड़े अवस्य होंगे अगर ऐसा सपना आता है तो ये सपना आपको आने वाले खत्रों को संकीत देता है क्योंकि सपने विग्यान के अनुसार इमली का पेंड अच्छा पाउधा नहीं माना जाता है उमेद करते हैं जानकारी अच्छी लगी होगी तो एक कमेंट बॉक्स में जैसे राम लेखना बिलकुल मत भूला थैंक ये फूर वोचिंग